Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ आलू छोले की बहुत ही शानदार रेसिपी। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप इस दिवाली मेरे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो आइए अब बिना कोई देर किए इस डिलीशियस सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। आलू छोले की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी छोले, जिसको कि मैंने रात भर पानी में भिगोकर रखा हुआ था। आप देख सकते हैं किस तरह से छोले फूलकर इस तरह से बड़े हो गए हैं। इसे हम काबुली चने भी बोलते हैं। अब इसे अच्छे से 2 से 3 बार साफ पानी से धो लेंगे। कि देखिए मैंने इसको अच्छे से साफ पानी से धो लिया है। अब मैंने यहाँ पर लिया है एक कुकर। अब सारे छोले को हम एक साथ इस कुकर में डाल देंगे और इसके अंदर ऐड करेंगे पानी। मैं यहाँ पर 1.5 गिलास पानी का यूज़ कर रही हूँ। आपके कुकर में जितना भी पानी लगता है इसको उबालने के लिए आप उतना इसमें डाल सकते हैं। सबके कुकर में अलग अलग पानी की क्वांटिटी लगती है उबलने के लिए, ये आपके कुकर की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच नमक, इससे कि हमारे छोले जो है वो अंदर से फीके फीके भी नहीं लगेंगे और ये जल्दी से बॉईल हो जाएंगे। हमें इसे 70% तक कुक करना है। ये देखिए मैंने छोलों को बॉईल कर लिया है। अभी हमने इसे पूरी तरह से नहीं उबाला है, बहुत अच्छे से नहीं पकाया है इसे, सिर्फ 70% तक ही इसे बॉईल किया है। अभी हमने ये कसर इसलिए रखी है क्योंकि अभी हमने इसके अंदर आलू डालना है और अगर आलू हम स्टार्टिंग से ही छोले के साथ डाल देते हैं तो हमारे आलू की रबड़ी बन जाती। बस इसीलिए हम 70% तक छोलों को उबालने के बाद हम इसमें आलू डालेंगे। उसके बाद लगभग 3 सीटी आने तक हम इसे फिर से बॉईल करेंगे ताकि हमारे आलू भी अच्छे से बॉईल हो जाए। हमें इसके अंदर बहुत ज़्यादा आलू का यूज़ नहीं करना है, बस हम इसके अंदर एक medium size का आलू ही डालेंगे ताकि इससे हमारी ग्रेवी जो है काफ़ी थिक हो जाए और अच्छे से बाइंडिंग आ सके हमारी सब्जी में। ये देखिए आलू और छोले टोटल मुझे आधा घंटा लग गया है इसे अच्छी तरह से बॉईल करने में। बहुत अच्छी तरीके से आपको छोले को बॉईल कर लेना है क्योंकि हम बाद में इसे बॉईल नहीं करने वाले सब्जी के साथ। ये देखिए हम इस तरह से प्रेस करके देखेंगे और बहुत ही इजीली आपका छोला जो है इस तरह से मैश हो जाना चाहिए। सबके कुकर में अलग अलग टाइम लगता है, मुझे यहाँ पर आधा घंटा लगा है। अब जब तक छोले उबल रहे थे तब तक मैंने बाकी की तैयारी कर ली थी। मैंने यहाँ पर लिया है एक Hari mirch, 10 से 15 लहसुन की कलियाँ और एक अदरक का टुकड़ा आधा इंच और एक बड़ी साइज़ का प्याज और 2 टमाटर को मैंने इस तरह से रफली कट कर लिया है। उसके अलावा मैंने लिया यहाँ पर कुछ खड़े मसाले, एक tezpan का पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक Hari elaichi, 5 Kali mirch, 2 laung और एक छोटी चम्मच जीरा। सबसे पहले हम लहसुन, प्याज, अदरक और हरी मिर्च को अच्छे से चॉप कर लेंगे या फिर मिक्सी जार में थोड़ा दरदरा सा पीस लेंगे। अगर आपके पास चॉपर मशीन है तो आप उसमें इसे चॉप भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इस तरह से मिक्सी जार में थोड़ा मोटा मोटा इसे पीस लूँगी। अब मैंने गैस पर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। जैसे आपकी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 2 से 3 चम्मच के करीब ऑयल।
इस टाइप की सब्जियों में थोड़ा तेल ज़्यादा पड़ता है, लेकिन मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं करने वाली हूँ। अगर आप तेल ज़्यादा खाते हैं सब्जियों में तो आप इसमें थोड़ी सी क्वांटिटी और बढ़ा सकते हैं तेल की। जैसे हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड कर देंगे ये सारे साबुत खड़े मसाले और इन मसालों को अच्छे से चटकने देंगे ताकि इनका फ्लेवर जो है बहुत अच्छे से हमारी सब्जी के अंदर आ सके। आपका तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए इस टाइम पर। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये लहसुन, प्याज, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। इसको मैंने बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं बनाया, इसका थोड़ा दरदरा सा ही रखा है। अब इसे 2 से 3 मिनट तक फ्राई करेंगे या फिर तब तक जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए, इसका कच्चापन ना निकल जाए तब तक। ये देखिए मुश्किल से 3 से 4 मिनट ही लगे हैं और इसका कलर जो है वो चेंज हो गया है। और जब आप प्याज टमाटर कुछ भी पकाएं तब आप गैस का फ्लेम मीडियम रखें। ये देखिए ये प्याज थोड़ा सा कलर चेंज हो गया। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर का पेस्ट। जो 2 टमाटर हमने रफली चॉप करके रखे हुए थे उसका मैंने फाइन पेस्ट बना लिया है। टमाटर का आपको फाइन पेस्ट बनाना है और लहसुन प्याज वाला आपको दरदरा वाला पेस्ट बनाना है। अब हमें इसे तब तक पकाना है जब तक इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए। ये देखिए हमारे प्याज टमाटर से किस तरह से ऑयल सेपरेट हो गया है, बिल्कुल सरफेस पर दिखाई देने लगा है। बस इस अच्छे से इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बेसिक मसाले। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1/3 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच सूखा धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर या फिर 1/3 चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच नमक। नमक आप यहाँ पर थोड़ा केयरफुली ऐड करें क्योंकि हमने नमक छोलों को बॉईल करते हुए पहले से ही डाल दिया था। हमारे छोले वैसे भी नमकीन हैं। अब इन मसालों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। हम इसी ग्राइंडर जार के अंदर पानी को मिक्स करके डालेंगे ताकि टमाटर की जो भी प्योरी इस ग्राइंडर जार के अंदर रह गई होगी वो हमारे मसालों के साथ इस तरह से आ जाएगी। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि हमें मसालों को बहुत ही अच्छे से पकाना है। ये पानी मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है, लगभग 1 से 1.5 कप के करीब या फिर कम से कम 1 कप आपको इसके अंदर पानी ज़रूर ऐड करना है ताकि हमारे मसाले जो है वो बहुत अच्छे से पक सके। जितना अच्छा हमारा मसाला पकता है सब्जी उतनी ही टेस्टी लगती है। अब जब तक ऑयल मसालों से सेपरेट ना हो जाए तब तक आपको इसे पकाना है। ये देखिए हमारा ऑयल जो है मसालों से सेपरेट हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है हमारे मसाले का। अगर आप मिर्च मसाले थोड़े तेज़ खाते हैं तो आप मिर्च मसालों की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा दें, लेकिन हम लोग मिर्च मसाले थोड़ा कम खाते हैं, बस इसीलिए मैंने सबकी क्वांटिटी कम कम ही रखी है। मैं सिर्फ आपको मेथड बता सकती हूँ रेसिपी की, बाकी आप क्वांटिटी कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। कम तो ना करें क्योंकि कम करेंगे तो आपकी सब्ज़ी टेस्टी नहीं लगेगी, आप बढ़ा ज़रूर सकते हैं। अब मसाला पकने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये छोले उबले हुए और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे ये उबला हुआ आलू। इसको मैंने इस तरह से रफली मैश कर लिया है।
हम इसके अंदर आलू का यूज़ इसलिए कर रहे हैं छोले के साथ ताकि हमारी ग्रेवी जो है थिक हो जाए और हमारी सब्जी के अंदर बहुत ही अच्छी सी बाइंडिंग और टेस्ट दोनों आ सके। एक medium size का आलू आपको इसके अंदर डालना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 ग्लास पानी। अगर आपको लगता है कि 1 ग्लास पानी इनफ है, अगर आपको गाढ़ी सब्जी चाहिए तो आप इसके अंदर और पानी ऐड ना करें, लेकिन मैं इसके अंदर 1.5 ग्लास पानी का यूज़ करने वाली हूँ। और आप भी हो सके तो 1 से 1.5 ग्लास पानी का यूज़ ज़रूर करें, क्योंकि जब आपकी सब्ज़ी ठंडी हो जाएगी बनने के 15 मिनट बाद या फिर आधे घंटे बाद ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। बस इसीलिए अगर आपको साथ के साथ ये सब्ज़ी खानी है तो आप इसमें सिर्फ 1 गिलास पानी का यूज़ कर सकते हैं और साथ का साथ ये सब्ज़ी खा सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करने वाले हैं एक बहुत ही secret ingredient. हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो चुकी है, पानी की क्वांटिटी भी काफ़ी कम हो चुकी है। बस इसी स्टेज पर हमें डालना है एक secret ingredient. उससे पहले हम इस तरह से चम्मच को थोड़ा उल्टा करके हल्का हल्का से इस तरह से प्रेस कर लेंगे ताकि हमारे छोले जो है ग्रेवी के साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए और काफ़ी अच्छा टेक्सचर आए हमारी सब्जी का। ये देखिए, आपका secret ingredient है टोमेटो केचप। जी हाँ, टोमेटो केचप। जब आपकी सब्जी ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो जाए बस उस टाइम पर आपको इसमें ऐड करना है 1 चम्मच के करीब, एक छोटा चम्मच टोमेटो केचप। इससे आपकी सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और ये secret ingredient हलवाई भी इसमें डालते हैं। इससे टोमेटो केचप डालने के बाद आप इसे 2 मिनट के लिए खुला पका लें ताकि इसका कलर जो है वो मेंटेन हो जाए। ये देखिए, टोमेटो केचप डालने के बाद मुश्किल से दो से 3 मिनट के लिए मैंने इसे खुला पकाया है और आप देख सकते हैं हमारी सब्जी जो है काफ़ी थिक हो गई है और ये बिल्कुल परफेक्ट है। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। उसका कलर भी काफ़ी अच्छा आ गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे इस तरह से हल्के हाथ से मिक्स करेंगे और फटाफट से गर्मा गर्म इसे सर्व करेंगे। I hope कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप इसे ज़रूर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी ज़रूर से बताइएगा। आप मेरी इन छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करते हुए इस आलू छोले की सब्जी को बनाइएगा। मेरी गारंटी है कि आपकी सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। आप इस सब्जी को भटूरे के साथ भी सर्व कर सकते हैं, आप इस सब्जी को पूड़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये आलू chole ki sabji पूड़ी के साथ और भटूरे के साथ दोनों के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। आप इस दिवाली मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। अब इसी तरह की अच्छी अच्छी और इजी रेसिपीज़ मैं आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। बहुत जल्द मिलूंगी आपसे अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you, thanks for watching.